नमस्कार किसान साथियों, जंगली जानवर और आवारा पशुओं से अपनी फसलों को बचाने के लिए हमारे किसान भाई कांटा तार या chain link fence की बाड़ का इस्तेमाल करते हैं। तो जो किसान भाई सस्ते में बाड़ लगाना चाहते हैं वो प्राथमिकता देते हैं कांटा तार को। तो जिन जिन राज्यों में कांटा तार के ऊपर बैन नहीं है वहां पर आज भी कांटा तार सबसे ज़्यादा यूज़ में किया जाता है। कांटा तार जब किसान भाई खरीदने जाते हैं तो उनके सामने समस्या रहती है कि कांटा तार की मोटाई कितनी ले, कौन सी क्वालिटी का कांटा तार ले जो उनको मजबूती के साथ साथ लंबी लाइफ भी दे। तो आज के वीडियो में यही हम आपको कंप्लीट डिटेल देने वाले हैं कि कौन सा कांटा तार आपके लिए फ़ायदे का सौदा हो सकता है। तो अभी हमने आपके सामने रखे हैं चार सबसे ज़्यादा यूज़ में किए जाने वाले कांटा तार। तो एक नंबर पे है लोकल GI कोटिंग, दो नंबर पे है मनुज का GI कोटिंग के साथ में, तीन नंबर पे है टाटा वायरॉन GI कोटिंग और लास्ट में है ये है आयुष टाटा का GI कोटिंग के साथ में। ये बिल्कुल लेटेस्ट टेक्नोलॉजी टाटा की है, इसके भी हम आपको पूरे बेनिफिट बताने वाले हैं। तो जो सबसे पहले लोकल मेड है ये ढाई एम एम की थिकनेस में है, मतलब इसका डाया ढाई एम एम का है और इसके अंदर जो कांटे मुड़े हुए हैं ये भी ढाई एम एम के हैं। आप देख रहे होंगे इसके ऊपर अभी से रस्ट लग गया है, जबकि ये भी GI कोटिंग के साथ में था। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि इसकी लाइफ कितनी होगी। तो नंबर दो पे बात करें तो नंबर दो पे है मनोज का। मनोज का जो वायर है ये भी GI कोटिंग के साथ में आता है। इसमें जो वायर की और बार्ब्ड जो कांटा वो तार होता है उसकी जो थिकनेस है, मोटाई है, वो ढाई एम एम की रहती है। इसकी जो लाइफ है आठ से दस साल तक की बताई जाती है। इसमें आप देख रहे होंगे कि इसकी जो क्वालिटी है वो भी जो पहले वाला जो हमने एक नंबर पे बताया उसकी तुलना में बेटर है। इसकी कीमत की बात करें तो सौ रुपये से एक सौ दस रुपये प्रति किलो तक जो है ये मिल जाता है। ये डिपेंड करता है कि उस टाइम मार्केट में लोहे का क्या भाव है। नंबर तीन पे बात करते हैं टाटा वायरोन का Barbed Wire. तो जो टाटा का तार है इसमें तीन वैरायटी आती हैं। एक तो जिसमें तार है वो दो एम एम और कांटा उसके ऊपर ढाई एम एम का। एक तार आता है जिसमें दो एम एम का तार और दो एम एम का ही उसके ऊपर जो है कांटा होता है। तीसरी जो साइज है वो आता है ढाई एम एम का तार और ढाई एम एम का ही उसके ऊपर कांटा। तो जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल और डिमांड में रहता है वो टू एम एम का, जो दो एम एम में आता है उसकी डिमांड मार्केट में ज़्यादा रहती है। तो इसकी क्या खास बात है, ये भी GI कोटिंग होती है, हंड्रेड जी एस एम से ज़्यादा रहती है और हॉट डिप टेक्नोलॉजी से इसके ऊपर GI कोटिंग की जाती है, जिसकी वजह से लाइफ जो है पंद्रह से बीस साल आपको मिल जाती है। इसकी अगर प्राइस की बात करें तो इसका जो प्राइस है वो पच्चीस से तीस रुपये प्रति किलो जो लोकल ब्रांड होते हैं उनकी तुलना में ज़्यादा रहता है।
नंबर चार पे बात करते हैं, वो है टाटा वायरोन का आयुष। ये एक लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के साथ में लॉन्च किया है टाटा ने, जिसमें GI मतलब गैल्वेनाइज्ड आयरन की जो कोटिंग होती है, मतलब जो परत होती है, उसके साथ-साथ एक और परत की कोटिंग की जाती है जो है तासील 1000। वो क्या करता है, और भी ज़्यादा बेहतर बना देता है और जंग लगने से बचाने में उसकी मदद करता है, मतलब तार के ऊपर जंग जल्दी से नहीं लगता है। ये ज़्यादातर उन क्षेत्रों में इस्तेमाल किया जाता है जहाँ पे ज़्यादा नमी है, जैसे समुद्र के आसपास के किनारे, या अगर आपको लगता है आपके क्षेत्र में भी ज़्यादा पानी की नमी की दिक्कत है तो वहाँ पे आप जो है टाटा आयुष का तार इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी जो कीमत है वो टाटा वायरोन की प्राइस जो तार है उसकी प्राइस से 8-10 रुपये प्रति किलो ज़्यादा रहती है। तो ये थे जो ज़्यादातर इस्तेमाल में किए जाने वाले कांटा तार जो आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। कुछ क्षेत्रों में कांटा तार के इस्तेमाल पर रोक भी लगा दी गई है, तो किसान भाई लगाने से पहले एक बार अपने क्षेत्र में जो रूल रेगुलेशन है उनको ज़रूर देख लें। अगर आपके वहाँ पे बैन है तो इसका इस्तेमाल ना करें। तो साथियों, आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक शेयर करें, ताकि किसान भाई इस वीडियो का फ़ायदा उठा के अच्छी क्वालिटी की जो है अपनी ज़रूरत के हिसाब से कांटा तार चुन पाएँ। तो अगले वीडियो तक के लिए जय हिंद, जय जवान, जय किसान।